Honeypreet इंसा, ये वह नाम है जो एकदम अचानक से मीडिया के सुर्खियों में आया और छा गया। पिछले एक महीने से शायद ही कोई दिन ऐसा रहा हो जिस दिन कोई खबर ना चली हो। यह नाम है बलात्कार के आरोपों में 20 साल की सजा काट रहे बाबा राम रहीम की मुंहबोली बेटी का, जो अब पुलिस के गिरफ्त में है। Honeypreet पर देशद्रोह और हिंसा भड़काने जैसे कई गंभीर आरोपों में मामले दर्ज हैं। राम रहीम के जेल जाने के बाद से लगातार उसकी तलाश जारी थी। कई राज्यों की पुलिस उसके पीछे थी, लेकिन अब तक वह सबकी नज़रों से ओझल ही रही थी। हालांकि अब वह गिरफ्तार हो चुकी है और पुलिस उससे पूछताछ कर राम रहीम और डेरे के राज उगलवाने में लगी है। गिरफ्तारी से पहले वो मीडिया को इंटरव्यू देकर अपने ऊपर लगे आरोपों को खारिज कर चुकी है। इसके अलावा अपने रिश्ते को भी पाक साफ बता चुकी है। ऐसे में यह माना जा रहा है कि जब उसे लगा कि अब उसे गिरफ्तार होना चाहिए, तभी उसने गिरफ्तारी दी और अपनी बातों को मीडिया के माध्यम से जनता तक पहुंचा कर गई। आपको बता दें कि वह अपने पति से तलाक ले चुकी है। एक महीने से पुलिस इसकी खाक छान रही थी। Honeypreet ने यह खुलासा किया कि वह Bathinda में एक महिला के साथ रह रही थी। इस महिला का नाम है Sukhdeep और ये डेरा अनुयायी है। Bathinda में Sukhdeep की जमीन और घर है। यहीं उसने Honeypreet को छिपा कर रखा था। इसके अलावा Honeypreet 27 और 28 अगस्त को अपने भाई के ससुराल Hanumangarh में रही। 29 अगस्त को जब पुलिस यहां पहुंची तो वो रफ्फू चक्कर हो चुकी थी। 30 अगस्त को Rajasthan के Sangaria में एक भक्त के घर रही। 2 सितंबर को Udaipur के शॉपिंग मॉल में नजर आई। पुलिस पहुंची तो सिर्फ caretaker मिला। इसी बीच उसके नेपाल जाने की खबर सामने आ गई। वहां रेडियो से मुनादी भी की गई, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। 21 सितंबर को राम रहीम के गांव गुरसर मोरिया में घेरा गया, लेकिन वो यहां से भी निकल गई। 25 सितंबर को दिल्ली के लाजपत नगर में वकील के पास आई, लेकिन पुलिस 2 दिन बाद वहां पहुंची। पुलिस ने गुड़गांव के एक फ्लैट समेत कई जगह दबिश दी, लेकिन हर जगह से Honeypreet पुलिस के आने से पहले भाग गई। 3 अक्टूबर को एक टीवी के कैमरे पर Honeypreet ने बताया कि वह कहां-कहां रही। Team one cup news.